ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि अगर स्वप्न में शिवलिंग दिखाई देता है या भगवान शिव दिखाई देते हैं तो इसका क्या संकेत होता है। सपना हर कोई देखता है, ये सपने जिंदगी से जुड़े रहते हैं और कभी-कभी तो इनका दुनिया से भी वास्ता होता है और कभी-कभी दुनिया से कोई वास्ता नहीं होता। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें सपने में भगवान शिव से संबंधित चीज़ें जैसे शिवलिंग, नाग, त्रिशूल या फिर शिव और पार्वती के सपने आते हैं। अगर आपको भी ऐसे सपने आते हैं तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। साथ ही अगर ऐसे स्वप्न आपको आते हैं तो ऐसे सपनों को आपको बिल्कुल छुपा करके रखना चाहिए। बहुत से लोग जो चीज़ें सोच करके सोते हैं उनको अक्सर वो चीज़ें दिखाई देती हैं, लेकिन आपने कुछ भी सोचा नहीं है। आप सुबह के समय शिवलिंग देख रहे हैं, गौ माता देख रहे हैं, नाग देख रहे हैं, त्रिशूल देख रहे हैं, माता पार्वती भगवान शिव के दर्शन कर रहे हैं, तो इसका क्या महत्व होता है। शिव पार्वती का एक साथ सपने में आना, नंबर एक, अगर कभी आपने शिव और पार्वती जी को एक साथ सपने में देखा हो तो परेशान ना हो, इसका फल अच्छा होता है। अगर आपके सपने में सिर्फ पार्वती जी आते हैं तो इसका मतलब है कि आपको धन की प्राप्ति होने वाली है, साथ ही कोई अच्छा काम भी आपका बनने वाला है। शिव और पार्वती जी की कृपा आपके ऊपर हो चुकी है और आपका कोई बिगड़ा हुआ कार्य जल्दी ही सुधरने वाला है या आपके ऊपर आने वाली मुसीबत दूर हो चुकी है। सपने में कभी भी आ, आपको अगर भगवान शिव तांडव करते हुए नजर आए तो इसका फल होता है कि आप बहुत ही भाग्यशाली हैं। इस सपने के बाद आपकी सारी समस्याओं का हल होगा और साथ ही भगवान की कृपा से आपको हर प्रकार का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, शिव जी के मंदिर को देखना, सपने में अगर आप शिव जी के मंदिर को देखते हैं या गाय को देखते हैं तो इसका क्या महत्व है। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस सपने का मतलब है आपको जल्दी ही संतान सुख मिलने वाला है, पुत्र का सुख, संतान का सुख मिलने वाला है। अगर आप बीमार हैं तो आप उस बीमारी से मुक्ति पा सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि किसी व्यक्ति को बीमारी के समय ऐसे स्वप्न आते हैं तो वह बेहद ही भाग्यशाली माना जाता है। अगर स्वप्न में आप शिवलिंग के सामने दीपक जला रहे हैं, मंदिर में दीपदान कर रहे हैं, तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। माना जाता है स्वप्ने में अगर आप दीपक के दर्शन कर रहे हैं तो आप बहुत ही भाग्यशाली हैं और आपके घर में भी कुल का दीपक आने वाला है।
त्रिशूल देखना, अगर आप कभी भी भगवान शिव का शक्तिशाली त्रिशूल सपने में देखते हैं, इसका संबंध आपके जन्म, जीवन और मृत्यु से पीड़ा हमेशा हमेशा के लिए जाने वाली है। यह सपना बेहद ही शुभ माना गया है। अगर ऐसे स्वप्न आते हैं तो वह व्यक्ति बेहद ही भाग्यशाली माना जाता है। सपने में शिवलिंग का देखना, दोस्तों शिवलिंग का देखने का क्या महत्व होता है? अगर कभी आपने अपने सपने में शिवलिंग को देखा है तो आप बेहद ही भाग्यशाली व्यक्तियों में से हैं। इस सपने का मतलब होता है आपकी जीत होगी, हर परेशानी से आपको मुक्ति मिलेगी, धन का प्रभाव बढ़ेगा, संतान का सुख मिलेगा, साथ ही स्वयं महाकाल की कृपा आपके ऊपर हो चुकी है। हर प्रकार आपको सफलता ही सफलता, विजय ही विजय मिलेगी। ये सपने बेहद ही शुभ माने जाते हैं। शिव जी की आंख को देखना, तीसरी जो आंख होती है वह प्रलय की कारक मानी जाती है। कहते हैं जब भी शिव बेहद नाराज होते हैं या फिर वो किसी के ऊपर गुस्से क्रोधित होते हैं तो उनकी तीसरी नेत्र खुल जाता है जो भस्म कर देता है सब कुछ। सपने में तीसरी आंख का मतलब है भगवान आपके आने वाले जीवन का कुछ संकेत दे रहे हैं। आपके आने वाले जीवन में मिठास आने वाली है और आपके सारे शत्रु आपसे पराजित होंगे, सारे शत्रु आपसे पराजित होंगे, आपकी जय जयकार होगी। तो आपको अगर ऐसे स्वप्न आते हैं तो पानी में थोड़ा सा गुड़ डाल करके, पानी में थोड़ा सा गुड़ डाल करके शिवलिंग का अभिषेक जरूर करना चाहिए। यह बेहद ही शुभ माना जाता है। डमरू को देखना, डमरू जो कि भगवान के हाथों में अक्सर देखा जाता है, शिवजी का विशेष प्रिय डमरू है। ऐस अगर आपको स्वप्न में अगर आपको स्वप्न में डमरू दिखाई देता है तो आपके जीवन में सकारात्मकता आने वाली है। आपके जीवन में आ रही सारी परेशानियां दूर होने वाली हैं। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही है शुभ माना जाता है। अगर ऐसे स्वप्न आते हैं आपको, अगर ऐसे स्वप्न आते हैं तो लोटे में गुड़ डालें, उसमें समी पत्र डालें और जल से उसे भरें और शिव जी का अभिषेक करें। उसके बाद गुड़ और समी पत्र शिवलिंग पर अर्पण कर दें। दोस्तों सांप देखना, शिव जी के गले में सांप अक्सर आपने हर समय देखा है। भगवान शिव जी के पास कई चीज हमेशा रहती है, जैसे त्रिशूल है, डमरू है, सांप है, रुद्राक्ष है। ये चीजें अगर देखी जाती हैं तो बहुत ही शुभ मानी जाती हैं। वैसे तो कई लोग सांप के सपने देखते हैं और अक्सर लोग इस सपने का अलग-अलग मतलब भी निकालते हैं, लेकिन अगर आप भगवान शिव के गले में सांप देखते हैं, इसका मतलब है कि आपको जल्दी लक्ष्मी की प्राप्ति होने वाली है। अगर कोई भी सांप फन फैलाए हुए हो, अगर कोई भी सांप फन फैलाए हुए होता है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। ऐसे स्वप्न आपको आते हैं तो आप बेहद ही भाग्यशाली व्यक्तियों में से हैं।
जो व्यक्ति प्रतिदिन सूर्य देव को अर्घ देते हैं, भगवान शिव की पूजा करते हैं, उनके आने वाले सारे कष्ट दूर हो जाते हैं, सारी परेशानियां उनको दूर हो जाती हैं। यह स्वप्न बहुत ही शुभ माने जाते हैं जो स्वप्न मैंने आपको बताए हैं। अगर इनमें से कोई भी स्वप्न आपको आता है तो आप बहुत ही भाग्यशाली हैं। रुद्राक्ष के देखना, शिवलिंग के अभिषेक करते हुए देखना, अगर आप स्वप्न में शिवलिंग का अभिषेक कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि दोस्तों आप लाखों व्यक्तियों में से भाग्यशाली हैं। लाखों में से कोई एक आधी व्यक्ति होता है जो सुबह के समय स्वप्न में शिवलिंग के अभिषेक करता है। अगर आप भी स्वप्न में शिवलिंग का अभिषेक कर रहे हैं तो दोस्तों बहुत ही भाग्यशाली व्यक्ति हैं आप और जल्द ही आपके प्रत्येक कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। शिवलिंग पर दूध से अभिषेक करना, अगर आप शिवलिंग पर दूध से अभिषेक कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आपके सारे कार्य बनने वाले हैं। जिस मनोकामना, जिस इच्छा से आप भगवान शिव की पूजा कर रहे हैं वह मनोकामना आपकी जल्दी से जल्दी पूरी होने वाली है। रुद्राक्ष देखना, भगवान शिव का प्रतीत होता है रुद्राक्ष। अगर आप स्वप्न में शिवलिंग पर चढ़ा हुआ रुद्राक्ष देखते हैं तो दोस्तों आपको हर प्रकार विजय मिलने वाली है, सफलता मिलने वाली है, आपको धन का, संतान का सुख मिलने वाला है, नौकरी में प्रमोशन होने वाला है, वह आपकी शादी में आ रही अड़चने भी दूर होने वाली हैं, गृहस्थ जीवन में खुशहाली आने वाली है, परिवार में मंगल कार्य संपन्न होने वाले हैं। ये जो स्वप्न मैंने बताए ये बहुत ही शुभ माने गए हैं। इनमें से कोई भी स्वप्न आपको आता है तो प्रतिदिन भगवान शिव की पूजा आपको जरूर करनी है और साथ ही ये स्वप्न किसी को बताना नहीं है। भगवान से रिलेटेड कोई भी स्वप्न अगर आपको आता है तो आपको किसी को भी बताने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी बटन को दबा के ऑल को दबा दें। मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल पर आपको हर प्रकार की नॉलेज की वीडियो प्राप्त होती रहेंगी। भगवान शिव आपके ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें।